पिछली वीडियो में आपने देखा कि हम पहुँचे थे नांदेड़ के एक ऐसे गांव में जहां की स्थिति बहुत ही ख़राब थी। इस वीडियो में आपको उसके ही आगे देखने को मिलेगा। जब हम जा रहे थे सचखंड बाबा का दर्शन करने के लिए, उसके बीच में हमें एक प्राथमिक शाखा विद्यालय देखने को मिला। ये विद्यालय जो है कि दोस्तों इसकी फंडिंग यहाँ पे जो है कि एक एनजीओ के द्वारा होता है और ये स्कूल चलाया जाता है, बच्चों को पढ़ाया जाता है। ये यहाँ पे हमें दिखा रहे हैं कि ये एक पुराना स्कूल है जिसकी जो कि पूरी की पूरी दीवार जर्जर हो चुकी हैं और ये जो है कि नया बना हुआ है, लेकिन इसकी भी स्थिति उतनी सही नहीं है। तो इसके आगे हमें मालूम होता है कि ये जिस नांदेड़ में हम खड़े हैं ये पुराना नांदेड़ है।
ये मेन नांदेड़ यही है।
मेन नांदेड़ यही है।
उसके बाद उधर बसा है सिटी।
वो मोंडा बोले तो नांदेड़ के बाहर था, ये पुराना मोंडा।
हाँ।
और रेलवे स्टेशन बोले तो बहुत दूर था पहले।
अच्छा।
तो ये बस्ती बढ़ के ये अब बाजू में हो गया, आप नांदेड़ उधर बढ़ गया।
उधर बस गया। तो आप इधर पढ़ाते हैं सर?
पहले नंदीग्राम बोलते पहले नंदीग्राम बोलते था।
हाँ,
आप क्या पढ़ाते हैं सर?
मैं मैथ्स पढ़ा।
मैथ्स पढ़ाते हैं। आप सर मराठी? मराठी। धन्यवाद।
यहाँ से बातचीत करने के बाद हम फिर से निकल पड़ते हैं, जिसके लिए हमारी आंखें तरस रही थी सचखंड बाबा का दर्शन करने के लिए। तो हम पहुँच गए सचखंड मार्केट में और ये पूरा का पूरा सचखंड मार्केट है, जिसके आगे हम पहुँचे तो हमें यहाँ पे देखने को मिला मराठवाड़ा एक जनरल स्टोर था। इसके आगे हम पहुँचे तो हमें हमारी आंखों को बहुत ही सुकून मिला, क्योंकि हमें देखने को मिला सचखंड बाबा का दरबार, जो कि नांदेड़ में है, जहाँ पे सिखों के दसवें गुरु GURUGOVIND SINGH जी का मृत्यु हुआ था और यहीं पे उनके लिए बनवाया गया। भाई लोग कैसे हो आप लोग, स्वागत है आपका हमारी फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों इसमें हम पहुंच चुके हैं बाबा सचखंड के दरबार में। यहाँ पे पहुंचते हैं आप तो पहले सचखंड दरबार में पहुं-, अंदर एंट्री लेने के लिए आपको अपने सर पे कोई साफा या फिर रुमाल कुछ भी आपको बांधना पड़ता है और अगर आप बांध लेते हैं तो ही आपकी एंट्री होगी। और एंट्री लेने के बाद मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप अगर अलग-अलग एंगल में फ़ोटो खिंचवाना चाहते हैं तो यहाँ से आपको निकाल दिया जाएगा। यहाँ पे आपको सिर्फ हाथ जोड़ के आप किसी भी एंगल में फ़ोटो खिंचवा सकते हैं। जैसे अगर हम बाग में जाते हैं या फिर किसी ऐसे प्लेस पे जाते हैं, बीच पे जाते हैं, तो हमें वहाँ पे किसी भी एंगल में फ़ोटो खिंचवाने की इजाज़त होती है, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। और बाबा सचखंड के दरबार में पहुँचने के लिए, गर्भगृह में पहुँचने के लिए आपको एक पानी के हॉल से होकर के गुजरना पड़ता है, जिसमें पूरी की पूरी पानी भरी होती है, जिससे आपका पैर धुल जाता है। और साफ़ सफाई का भी बहुत ही ध्यान रखा जाता है, जिससे आप मंदिर के अंदर पहुँचने के लिए ये चीज़ें होती हैं। और हमें लग रही थी भूख, तो हम चल दिए बाबा का प्रसाद लेने के लिए, बाबा का लंगर। तो यहाँ पे गुरु के लंगर के नाम से प्रसिद्ध है। आपको बाहर ही कई सारी हजारों प्लेटें आपको देखने को मिलेंगी, तो हमने एक प्लेट उठा लिया। उसके बाद चल दिए अंदर की तरफ। अंदर पहुंचने के बाद हमें मालूम होता है कि यहाँ पे बाबा का प्रसाद देने के लिए सिर्फ हम भर नहीं पहुँचे हैं, हमारे जैसे बहुत भी लोग यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। तो आप यहाँ की भीड़ को देख सकते हैं। उसके बाद बाबा का प्रसाद लेने के बाद हम चलेंगे थोड़ा मंदिर का बाहरी व्यू देखेंगे। यहाँ पे देखिए भाई साहब, 10 बजे से लेके 6 बजे तक बाबा जी के दरबार में यहाँ पे लगता है लंगर। आप अगर यहाँ पे आए तो यहाँ का प्रसाद खा के ज़रूर जाएं।
बाकी चलिए यहाँ चलते हैं, देखते हैं और क्या है। गुरु गोविंद साहब जी से उनकी देहांत के दौरान पूछा गया कि हमारा अगला गुरु कौन हो सकता है, तो उन्होंने बताया कि हमारा अगला गुरु आदि ग्रंथ, दसम ग्रंथ या फिर गुरु गोविंद साहिब ग्रंथ ही होना चाहिए, जिससे हमें आगे की राह मिल सके। सचखंड दरबार, गुरु गोविंद साहब जी का दरबार जो है कि ये गोदावरी नदी के तट पे बसा एक बेहद ही खूबसूरत जगह है, जहाँ पे नांदेड़ महाराष्ट्र में पड़ता है। उसके बाद हम निकल पड़े दोस्तों, थोड़ा मार्केट से बाहर की ओर आए तो मार्केट का नज़ारा ले लेते हुए फिर से हम चल दिए अपने घोंसले की तरफ, जहाँ पे हमारा घर था, जहाँ हमें करना था आराम। वैसे दोस्तों यहाँ से चलते हुए मुझे काफ़ी मज़ा तो आया, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप नांदेड़ में पहुँचना चाहते हैं, बाबा सचखंड का दरबार देखना चाहते हैं, तो आपको यहीं पास में रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड की सुविधा बिल्कुल पास में मिल जाती है। आप एक किलोमीटर की दूरी पर पहुँच सकते हैं। और मैं कहता हूँ कि जिनको भी सस्ती वाली ट्रैवलिंग करनी है तो वो ट्रेन से ट्रैवलिंग कर सकते हैं, और जो कि आपको बिल्कुल पास में देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ से हमें पहुँचना था चाय का चुस्का लेने के लिए, तो हम पहुँच गए एक येवले नाम की दुकान है, जो कि आपको हर जगह इसके मार्केट देखने को मिलते हैं। आप राजस्थान से लेके जयपुर से लेके आप कहीं भी जाते हैं, दिल्ली, आपको हर जगह देखने को मिलेगा। तो यहाँ का चाय पिया, हमें काफ़ी सुकून मिला। और आपको जानते ही हैं कि घूमने के दौरान हर किसी को चाय का चस्का तो लगता ही है। तो बस कुछ ऐसा ही हमारा भी था। तो हमने चाय पी, उसके बाद यहाँ से हमें निकलना था। और यहाँ से निकलने के दौरान हम पहुँच गए एक ऐसे स्थान पे जहाँ पे ना तो रोड था और ना ही कुछ, तो हम फंस गए एक जंगल में। तो यहाँ का नज़ारा भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ से हम निकलेंगे आगे किसी गांव में, जो कि मैं उस गांव को आपको दिखाऊंगा। और मैं मुझे पता चला है कि यहीं पे एक गांव है जो कि काफ़ी अच्छा है और वो कि आदिवासियों का गांव है। तो मिलते हैं आपसे फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।